Hello friends, welcome to our channel AC technical. दोस्तों, आपके पास अगर विंडो AC है तो आपने देखा होगा कि आपका विंडो AC थोड़े दिन बाद या आपने नया AC लिया है तो भी कूलिंग करना बंद कर देता है, लेकिन उसके अंदर गैस पूरी होती है। जी हाँ दोस्तों, विंडो AC के अंदर गैस पूरी है। नया AC लेंगे तो नेचुरल सी बात है उसके अंदर गैस पूरी होगी होगी। अगर आपके पास पुराना AC है तो भी गैस तो पूरी है, लेकिन आपका AC cooling नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ। कुछ ऐसी बातें होती है जो कि समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसा कि अभी तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ा है दिल्ली, एनसीआर और अदर स्टेट्स में, नॉर्थ इंडिया में, तो आपका जो AC है वो हो सकता है थोड़ी देर बाद कूलिंग करना बंद कर देता हो, थोड़ी देर कूलिंग करता हो। तो ऐसी प्रॉब्लम अगर आपको फेस हो रही है या आपने नया AC लिया है तो भी आपका AC बार बार ट्रिप हो रहा है, तो मैं आज आपको बताऊंगा, दो ऐसे कारण बताऊंगा जिसकी वजह से आपका AC cooling नहीं करेगा, लेकिन AC के अंदर गैस पूरी है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले हम चेक करेंगे कि AC के अंदर गैस है या नहीं है। तो AC को पहले AC को चलाया, AC का कंप्रेसर ऑन हो गया, इसका मतलब कंप्रेसर ठीक है, कंप्रेसर ऑन हो रहा है तो इसका मतलब कंप्रेसर ठीक है। उसके बाद गैस उसके अंदर पूरी है या नहीं है उसको भी हम चेक कर लेंगे। गैस पूरी है भाई साहब, लेकिन थोड़ी थोड़ी देर बाद कूलिंग करना बंद कर देता है, रूम ठंडा नहीं हो रहा है, तो उसका क्या कारण हो सकता है वो समझ लीजिए। दोस्तों होता क्या है, जब आप AC को चलाते हैं तो एक कारण होता है, जैसे मान लीजिए आपने नया AC ले लिया, नया AC लेने के बाद आपने फिटिंग तो करवा ली, लेकिन फिटिंग कराने के बाद आपको ये नहीं पता है कि आपने वो फिटिंग गलत जगह पे कराई है, क्योंकि जहाँ पे आपने फिटिंग करवाई है उसके पीछे या तो दीवार होगी या वो शाफ्ट होगी, जहाँ पर स्पेस नहीं है पीछे वाली हवा को निकलने का। जितनी कूलिंग आगे वाली कॉइल करती है उससे ज़्यादा गर्म पीछे वाली कॉइल फेंकती है, उससे ज़्यादा गर्म हवा पीछे वाली कॉइल की होती है। जहाँ पर स्पेस चाहिए, अगर वहाँ पे स्पेस नहीं होगा, दीवार होगा, बंद होगा, विंडो AC हो चाहे स्प्लिट AC हो, अगर आउटडोर के हवा निकलने की जगह नहीं होगी या विंडो AC के निकलने की हवा निकलने की जगह नहीं होगी, पीछे शाफ्ट होगी या बंद होगा, याद रख लेना नया AC वहाँ पे विंडो AC मत लगवाना, क्योंकि विंडो AC वहाँ पे कामयाब नहीं होगा। नया AC लगवाओगे पाँच मिनट चलेगा, दस मिनट चलेगा, उसके बाद कंप्रेसर कट ऑफ हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे हीटअप हो गया बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से कंप्रेसर भी हीटअप होगा और आपका कंप्रेसर बंद हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, कंप्रेसर बंद हो जाएगा, फिर आप परेशान हो गए, आपका नया AC यूजलेस हो जाएगा। अगर आपके यहाँ पे स्पेस नहीं है विंडो का, या पीछे दीवार है या शाफ्ट है, वहाँ पे पंगा मत लेना विंडो का भाई साहब। स्प्लिट AC लगवाना, स्प्लिट AC ऐसी जगह लगवाना जहाँ पे बालकनी हो या छत हो। अब बात कर लेते हैं पुराने AC की। अगर आपके पास पुराना AC भी है तो भाई साहब वो भी थोड़ी थोड़ी देर बाद कंप्रेसर कट ऑफ होना बंद शुरू हो जाएगा, क्योंकि आप जैसा कि आप देख पा रहे हैं AC चेक किया जा रहा है, AC के अंदर गैस तो पूरी है, सारी कॉइल ठंडी हो रही है, इसका मतलब गैस पूरी है और आपका AC ठंडा ठंडी हवा भी दे रहा है, लेकिन थोड़ी देर बाद गर्म हवा देनी शुरू कर देती है, जिसकी वजह से रूम ठंडा नहीं हो रहा है।
जिसकी वजह से रूम ठंडा नहीं हो रहा है। अब ये देख लीजिए, कॉइल पूरी चिल्ड पड़ी है, आगे वाली कॉइल पूरी चिल्ड पड़ी है, साइड वाले पाइप भी चिल्ड पड़े हैं। तो मैं आपको बताता हूँ क्या चीज़ होती है जिसकी वजह से आपका AC cooling नहीं कर रहा है, बार बार बंद हो रहा है। ये पीछे वाली जाली देख रहे हैं, पीछे वाली जाली कई बार क्या होता है, जो मैकेनिक होता है, सर्विस वाला होता है, वो अच्छी तरह सर्विस करके नहीं जाता। ये जो छोटी छोटी इसके अंदर आप जाली देख रहे हैं ना, उसके अंदर फिन्स बोलती हैं, इसके अंदर मिट्टी मिट्टी होती है, डस्ट होती है, जो कि साफ़ नहीं होती है, जिसकी वजह से एयर पास नहीं हो पा सकती है। वहाँ से एयर पास नहीं होगी तो उसकी वजह से क्या होगा, कंडेंसर बहुत ज़्यादा हीटअप होगा, उसकी वजह से कंप्रेसर भी हीटअप हो जाएगा। और कंप्रेसर जब हीटअप होता है ना तो कंप्रेसर कट ऑफ हो जाता है। उसके उस कंडीशन में कंप्रेसर कट ऑफ हो जाएगा और आपका AC चलना बंद हो जाएगा, मतलब कूलिंग करना बंद कर देगा। उस कंडीशन में क्या होगा, आधे घंटे बाद दोबारा नॉर्मल हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा आपका कंप्रेसर, फिर चलेगा। फिर आपको लगेगा भाई हाँ AC तो कूलिंग कर रहा है, अब तो सही चल रहा है, चलो कोई बात नहीं। फिर 15-20 मिनट बाद हीटअप होगा कंप्रेसर, फिर बंद हो जाएगा। तो ये रूटीन चलता रहेगा। तो इस ऐसी अगर प्रॉब्लम आ रही है, कूलिंग तो हो रही है, चिलिंग हो रही है, लेकिन थोड़ी थोड़ी देर बाद कंप्रेसर कट ऑफ हो जाता है, जिसकी वजह से कूलिंग होनी बंद हो जाती है। तो आपका कंडेंसर बहुत ज़्यादा गंदा है, उसको साफ़ करवा लीजिए, वॉशिंग करवा लीजिए, कंडेंसर साफ़ हो जाएगा तो ये दोबारा से प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। तो दो कारण मैंने बताए हैं, एक तो पीछे स्पेस होना चाहिए, दूसरा पीछे वाली जाली साफ़ होनी चाहिए। तो दोस्तों ये थी बातें जो थी जाननी ज़रूरी, क्योंकि जैसे ही 45 डिग्री टेम्परेचर आ जाता है तो ये चीज़ें प्रॉब्लम देनी शुरू कर देती हैं। तो अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रही है तो AC को साफ़ करवा लीजिए। नया AC लेना तो भैया स्पेस देख के बाद ही AC लीजिए, विंडो का स्पेस नहीं है तो स्प्लिट AC लीजिए। ज़बरदस्ती विंडो सस्ते चक्कर में या विंडो की जिद के चक्कर में AC मत लेना, वो कूलिंग नहीं करेगा अगर पीछे दीवार है या शाफ्ट है। इसलिए वहाँ पे AC लगवाइए। विंडो ओपन है तो AC लीजिए विंडो का। और अगर आपका पुराना AC है, बार बार कट ऑफ हो रहा है, कूलिंग कर रहा है लेकिन कट ऑफ हो रहा है, तो याद रखना उसका कंडेंसर गंदा हो सकता है, उसको साफ़ करवा लीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।